Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. Prove that root of 5 is not a rational number. यहाँ पे देखिए आपको प्रूव करना है कि जो आपका अंडर रूट फाइव है वो आपका रेशनल नंबर नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या करते हैं हम, सबसे पहले इसको कंस्ट्रक्ट मतलब जो कंट्राडिक्शन मेथड यहाँ पे यूज़ करते हैं। कंट्राडिक्शन मेथड में क्या होता है, आपको इसको रेशनल नंबर मानना होगा और प्रूफ करना होगा कि हमारे जो एजप्शन थी वो रॉन्ग है। अब देखिए यहाँ पे लेट करते हैं हम, let under root five is a rational number. यहाँ पे हमने कहा कि अंडर रूट फाइव हमारा रेशनल नंबर है। अब देखिए रेशनल नंबर आपके होते क्या है, a number is in the form of P upon या ए अपॉन बी, यहाँ पे राइट कर लेंगे a upon b where b does not equal to zero and a comma b are integer. यहाँ पे हमारे ए कोमा बी आपके क्या होंगे, ये इंटीजर होंगे। और वो नंबर आपका जिसको ए अपॉन बी की फॉर्म में रिप्रेजेंट या लिखा जा सके उसको क्या कहते हैं, रेशनल नंबर कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे यदि अंडर रूट फाइव हमारा रेशनल नंबर है तब अंडर, अंडर रूट फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, under root five can be return in the form, in the form a upon b. तो इसको ए अपॉन बी की फॉर्म में लिखा जा सकता है क्योंकि रेशनल नंबर की डेफिनेशन ही है आपकी। यहाँ पे देखिए बी की जो वैल्यू होगी वो जीरो नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए where a and b are coprime, ये आपके ए एंड बी आपके क्या होंगे यहाँ पे को प्राइम होंगे। को प्राइम का मतलब होता है यहाँ पे no common, no common factor other than, other than one. Co prime का मतलब होता है कि वन के अलावा इसके अंदर कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होंगे। तब देखिए यहाँ पे सो यहाँ पे आपका under root five is equal to क्या हो जाएगा, ए अपॉन बी हो जाएगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे, देन ये आपका आ जाएगा five is equal to a square upon b square and यहाँ से आपका आ जाएगा five into b square is equal to a square, ये आपका हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे फाइव इज इक्वल, ये आपका क्या आ गया five into b square is equal to a square. तो यहाँ पे क्या राइट किया कर सकते हैं हम, यहाँ पे जो ये बी स्क्वायर है इसको राइट किया जा सकता है ए स्क्वायर अपॉन फाइव।
इसको यहाँ पे ऐसे राइट किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर को डिवाइड कौन कर रहा है, फाइव कर रहा है ए स्क्वायर को डिवाइड, तो हेंस फाइव डिवाइड्स ए स्क्वायर। तो यहाँ पे जो ये फाइव है ये ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है। और हम जानते हैं आपकी एक थ्योरम होती है, इफ पी इज प्राइम, यदि पी हमारा प्राइम है, यहाँ पे प्राइम नंबर है, एंड पी आपका डिवाइड कर रहा है, p divides a square, then ये पी आपका क्या होगा, ये डिवाइड करेगा पी डिवाइड्स ए, ये आपका पी ए को भी डिवाइड करेगा, जहाँ पे ए हमारा क्या होगा, कोई पॉजिटिव नंबर होगा। सो इस थ्योरम से हम क्या कह सकते हैं, सो इस थ्योरम से हमने यहाँ पे कह दिया कि पी हमारा क्या है, मतलब जो आपका ये फाइव है ये क्या करेगा, फाइव डिवाइड्स ए, फाइव आपका ए को भी डिवाइड करेगा। इसको हमने यहाँ पे क्या किया, इसको माना सेकंड इक्वेशन, एंड इस जो आपकी आपकी डेफिनेशन हमने दिया इसको फर्स्ट इक्वेशन मान लिया, क्योंकि हम इसे आगे भी यूज़ करेंगे। नाउ यहाँ पे देखिए, यदि आपका ए को फाइव डिवाइड कर रहा है तो हमने क्या किया यहाँ पे इज इक्वल टू सी मान लिया इसको, ये हमने अपनी तरफ से माना है तो इसको से कह देंगे। नाउ यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कराएँगे तो A is equal to five C आपका आ जाएगा। ए इज इक्वल टू यहाँ पे आपका फाइव सी आ गया। और आपका देखिए आपका यहाँ पे क्या था, five B square is equal to A square था, तो यहाँ पे हम ए की वैल्यू फाइंड पुट कर देंगे तो five B square is equal to twenty five C square आपका हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए इसको फाइव से कट करेंगे यहाँ पे तो ये आपका आ जाएगा B square is equal to क्या आ जाएगा आपका यहाँ पे फाइव सी स्क्वायर। एंड यहाँ से हम क्या करेंगे, C square is equal to B square upon five आपका लिखा जाएगा। ये इस फाइव को हम नीचे लेके जाएँगे तो क्या लिखा जाएगा, B square upon five. So यहाँ पे देखिए आपका क्या हो रहा है, फाइव आपका क्या कर रहा है, डिवाइड्स बी स्क्वायर, फाइव आपका यहाँ पे डिवाइड कर रहा है बी स्क्वायर को। तो यहाँ पे देखिए फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन जो आपकी डेफिनेशन है इससे आपका क्या हो जाएगा, देन फाइव जो आपका है ये, ये आपका डिवाइड करेगा, डिवाइड्स बी। फाइव आपका किसको डिवाइड करेगा, बी को डिवाइड करेगा। और इसको एक हम मान लेते हैं ये आपका इक्वेशन थर्ड है, ये आपकी कितनी हो जाएगी, थर्ड इक्वेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको क्या पता लगा कि फाइव जो है आपको डिवाइड कर रहा है बी को और यहाँ पे फाइव डिवाइड कर रहा है ए को। तो ये आपका फाइव क्या हो जाएगा, factor of A and also factor of B. तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, फ्रॉम Second and third, second and third equation से आपका क्या हो जाएगा, 5 जो है आपका वो डिवाइड करेगा बोथ ए एंड बी, दोनों को डिवाइड करेगा ए एंड बी को। यदि आपका 5 दोनों को डिवाइड करेगा ए एंड बी को, देन तब आपका क्या हो जाएगा, ये 5 हमारा क्या हो जाएगा, is the factor, factor of A and B both, ये दोनों का फैक्टर हो जाएगा। और हम वहाँ पे क्या कहा था हमने कि ए बी हमारे को प्राइम है और उनका एक के अलावा कोई फैक्टर नहीं है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, so A and B are not coprime, हमारे जो ए और बी है वे आपके को प्राइम नहीं होंगे। हेंस यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, आवर एजप्शन, जो हमारी, जो हमने माना था, आवर एजप्शन इज रॉन्ग, ये आपकी क्या हो जाएगी, आवर एजप्शन इज रॉन्ग। तो यहाँ पे क्या होगा, बाय कंट्राडिक्शन, जो आपका कंट्राडिक्शन मेथड होता है वो आपका क्या हो जाएगा उससे, by contradiction under root five is not a rational number, ये हमारा रेशनल नंबर नहीं होगा। हेंस आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा under root five is not a rational number. I hope you understood the explanation. Thank you.